Hello students, so finally maths का 3rd chapter कर रहा है और 3rd chapter में भी exercise 3.2 तो आज हम exercise 3.2 करेंगे basically मैं आपको बता दूँ कि हमारा round 4 चल रहा है और round 4 के यह साब से न यह हमारा 4th chapter होना चाहिए था but round 3 के दर्मियान हमारा exam होने के करणे न हमने maths के 3rd chapter को complete नहीं किया था तो हम अभी round 4 में maths का 4th chapter करने के बज़ा हम 30 chapter कर रहा है तो वो हम बाद में cover कर लेंगे चलिए देखिए exercise 3.2 का जो first question रहा हो फिरिंग दा blanks है और इसमें हमको greater than less than या equal to का sign यूज करते वे बताना है तो देखिए जब इस तरगे का sum होना तो simply आपको integer chapter बढ़ रहे है तो देखो solve करना आना चाहिए जैसे minus 4 का minus 4 plus minus क्या औता है minus होता है तो minus 5 हो गया minus minus plus होता है तो 5 plus 4 9 5 बड़ा है 5 के आके कौन सा sign है minus नहीं देखो इसका minus 4 तो minus 4 ही रहेगा minus minus it gives plus और 5 अब minus plus is minus तो 5 में से 4 को minus करेंगे तो कितना हैगा 1 और 5 बड़ा है 5 के आगे sign कौन सा है plus अब देखो इंदों में बड़ा कौन सा है definitely जो plus वाला है वही बड़ा होगा तो यहाँ पर sign इस तरह के एक हो जाएगा ठीक है? similarly इसके अंदों देखो plus minus is minus 19 और इधर के आगेगा minus minus is plus तो 14 plus 19 14 plus 19 अब देखें यहाँ पर plus का sign है यहाँ पर ही plus का sign है क्योंकि जब कोई sign नहीं होता है तो उसका मतलब यह होता है कि वहाँ पर plus का sign है plus minus is minus तो 19 minus 14 15 is 5 और 19 बड़ा है तो इसके लिए minus का sign है यहाँ पर similarly plus plus is plus and 19 plus 14 कितना हो जाता है 33 plus में तो definitely यह बड़ा होगा similarly देखें minus 21 plus minus is minus 8 इधर minus 30 plus minus is minus 18 तो यह हो गया minus minus plus 30 और 18 मिलके 48 और 30 बड़ा है न तो उसके आगे minus का sign है तो minus यहाएगा similarly minus minus plus तो यह हो गया 29 और minus का sign यहाएगा अब देखें इन दोने में बड़ा कॉन सा है यह बड़ा है क्योंकि जब जो number छोटा होता है उसके आगे minus का sign होना तो समझ जो वो बड़ा होता है तो यहाँ पर इस प्रकारगा हो जाएगा इसमें minus 19 plus 11 तो minus 8 हो गया यह और इसमें minus 16 plus 12 तो यह हो गया minus 4 इसमें यह बड़ा है तो यह इस तरीके से होगा देखें अब जो question number 2 है न वो क्या बोलना चाहरा है कि एक number है इसको हमें इस तरीके से directly add नहीं करना है number line का मदद लेना है तो संबल लो number line इस तरीके की number line है इधर मैंने ले लिया 0 यह हो गया 1, 2, 3 4, 5 6, 7 8 ठीक है इधर हो गया minus 1, minus 2 minus 3, minus 4 minus 5 तक अब देखो यह 8 यहाँ पर है अब देखो इसको मैं इसे लिख सकता हूँ 8 plus minus minus 5 यहाद रटना जब minus होता है हाँ तो हमको left side जाना होता है तो देखो कितनी बार जाना है 5 बार जाना है 1 2, 3, 4, 5 तो इसका अंसर क्या आएगा plus 3 कितना आएगा answer 3 बस यह simply करना है देखो एक sum है उसमें तीन टमसे में वह वाला आपको समझा दो minus 5 plus of minus 6 plus 8 देखो एक number सा number line खिचो ठीक है देखो 1 0 गया minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 8 minus 9 minus 10 minus 11 और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो सबसे प्रहें देखो minus 5 यह रहा ठीक है अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ minus 5 plus minus is minus 6 plus 8 तो minus 5 में आप minus 6 करो तो 6 बार उदर जाना पड़ेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 यानि इम लोग पहुचे कितने पे minus 11 पे अब plus 8 करना है यानि 8 बर वापीस आना है तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो कितना आंसर है यह minus 3 इसका final answer कितना होगा minus 3 और उसी तरीके से आपको बाकी के sums भी करने होंगे देखिए using the number line subtract the following यह भी simple सी चीज़ है 10 अब minus minus क्या हो जाता है plus हो जाता है तो आपको simply करना क्या है 10 ढूंडना है कहाँ पर है और उसके बाद 3 step right side चलना है इसमें minus है ना तो 17 ढूंड कर उसके बाद में 5 left hand side चलना है और minus 12 ढूंड कर 4 बार left hand side याना है minus 11 में minus minus plus होगा तो 4 बार plus करके जाना है यह आपको खुदी करना है देखिए सारे without अब देखो without using यहां तक तो number line का use करके यह without using यानि क्या हो गया यह इसकी तरह करना है जो मैंने आपको सिखाया था वही आपको technique से करना है ठीक है एक इन में से ना मैं यह वाला करके दिखा देता हूं ठीक है तो सिधे पले यह देखो plus minus होता क्या है minus होता है तो सिधे minus 120 लिख दो अब minus minus क्या होता है तो minus minus plus होता है यानि 350 में 120 plus करूंगा ना तो यह हो जाएगा 470 अब बड़ा कोन है यह बड़ा है तो इसका क्या के sign कौन सा है minus तो minus 470 इसका answer है similarly अब देखो इसकी बारी करता हूं इसको कैसे लिखूंगा देखे plus minus is minus 312 plus 89 अब plus minus is minus 63 जब भी ऐसे समो ना तो देखो यह plus वाले को साथ में ले लो तो plus 192, plus 89, और minus 312, minus 63, तो पहले इन नोंको आफ प्लस करो, 192 और 89 को, 192 plus 89 होता है, 281 plus का साइन, और ये हो जाएगा आपका लगबग, लगबग, minus minus plus, तो 573, minus 375, अब देहो, plus minus क्या होता है, minus होता है न, तो मुझे 375 में से 281 को minus करना पढ़ेगा, तो 375 में से 281 को माइनस करो तो 94 आता है अब देखिए बड़ा यह ना बड़े किया के साइन कौन सा माइनस तो इसका आंसर कितना हैगा माइनस 94 अब इसी तरीके से न आपको कोशन नुमर 5 भी कर लेना है अई बस अंगे ठीक है कोशन नुमर 5 आपको खुद करना है अब मैं आपको कोशन नुमर 6 समझाओंगा देखे कोशन नुमर 6 क्या बोल रहा है दा सम आप टू इंटिजर इस 145 जयानि दो इंटिजर है जिसका टोटल जैसे समर लो दो इंटिजर एक्स और वाई है इनका सम्मेना वो कितना है 145 क्या बोला जा रहा है if one of them is minus 39 अब समझलो इन दोने से किसी एक को minus 39 मान लो तो मैंने x को ही minus 39 मान लिया ठीक है और तो यह क्या बोल रहा है कि y ढूण के दिखाओ simple सी बात है यह पूरा term उस तरफ जाएगा तो यह क्या हो जाएगा वालो मैं 145 यह minus 39 है न तो उस तरह हो जाएगा न तो यह plus 39 हो जाएगा क्या बन जाएगा यह plus 39 क्या बनेगा यह plus 39 क्योंकि देखो whenever a number moves from one side to another side न its sign get changed तो उसकी जो sign न it will get changed तो finally what you are going to get 145 plus 39 जो भी add करके आएगा न that will be your answer 9 plus 5 is 14 carry 1 184 ठीक है तो आपका जो दूसरा integer है न वो क्या है 184 है question number 7 आपको खुद से ही करना है क्योंकि वो same इसी तरीके से है ठीक है अब मैं आपको question number 8 कराऊंगा और question number 9 कराऊंगा देखे question number 8 क्या बोल रहा है subtract the sum of this and this from this यानि इन दोनों को पहले add करो कहने का मतलब क्या बोल रहा है कि 528 plus minus 129 इसका जो भी answer आएगा न उसको न इसमें से minus करना है तो चले पहले इसका answer लाते है तो देखे 528 plus minus is minus 129 अब इसको solve करो अब इसका answer आता है 399 देखे इसमें बड़ा कॉन साई है न तो यहाँ पर plus का sign आएगा अब क्या बोला गया इन दोनों को जो भी sum आ रहा है न उसको इसमें से minus करो यानि condition के इसाब से क्या होगा this much minus 399 अब देखो minus minus क्या होता है plus होता है यानि मुझे इन दोनों को क्या करना पड़ेगा plus करना पड़ेगा plus करके इसका answer आता है 716 दोनों देखो बड़ा यह है इसके अगर minus का sign है तो minus तो यह final answer आपका होगा देखे question number 9 क्या बोल रहा है add minus 116 to the difference of कहने का मतलब क्या इन दोनों के difference में जो भी answer आएगा न उसमें minus 116 को plus करना है तो देखे बात करूँ तो difference of minus 39 and 64 का मतलब यह होता है न कि minus 39 में से minus 64 को minus करना तो देखो भले minus करना है लेकिन यह automatically क्या हो रहा minus minus क्या हो जाए प्लस यानि इसमें मुझे इन दोनों को plus करना है तो 4 plus 9 is 13 3 carry 1 और यह minus का sign आएगा तो यह आपका minus 103 आया अब इसके अंदर मुझे इसको add करना है तो condition के सब से क्या हो जाएगा 103 plus minus 116 तो यह हो जाएगा minus 103 plus minus 116 फिर से देखो यह minus minus plus तो यह कितना हो जाएगा minus क्योंकि यह बड़ा है और यह हो जाएगा 119 तो this will be your final answer देखें यह हमारे exercise का आखरी question है इसमें क्या बला जा रहा है subtract the sum of these and these from the sum of these and these यानि मुझे करना क्या है minus 36 और 114 का sum निकलना है और इधर भी minus 128 का ना और 59 का क्या निकलना है sum निकलना है और इन दोनों का जो भी answer है ना तो मुझे क्या बला गया है इसका जो भी answer है ना उसके answer में से इसके answer को minus करना है तो देखे minus plus क्या होता है minus होता है ना तो 114 minus 36 कितना होगा ना वो हम लोग लिखते है तो देखे 78 आता है और 114 बड़ा इसके लिए यहाँ पर plus का sign आएगा similarly अगर मैं बुलू कि minus plus क्या होता है minus होता है यानि 128 में से मुझे क्या minus करना है 59 minus करना है तो कितना है मालूम है 69 something आता है लेकिन इदर क्या होगा बड़ा यह है ना तो minus का sign आएगा अब क्या बोला गया देखो इसका sum निकाल लिया मैंने यह आ गया इन दोनों का sum निकाल लिया मैंने यह निकाल लिया अब क्या बोला जा रहा है कि subtract करना है इसके sum में से ना इसके sum को minus करना है यानि minus minus plus हो गया यानि मुझे करना क्या होगा 69 को और 78 को plus करना होगा तो मुझ यहां पर अपना exercise खतम होता है, यह सबी चीजों का आप अपनी notebook में अच्छे से लिख लिए ना, ठीक है, चले thank you, मिलते कल फिर से with next exercise